अस्सलाम वालेकुम। आज हमने बनाई है suji ki barfi और इसको बिल्कुल आसानी से सिंपल तरीके से हमने बनाया है और ये बनी है बिल्कुल सॉफ्ट ताकि हमारे बड़े बुज़ुर्ग इसको आसानी से खा सकें। बिल्कुल हार्ड हमने नहीं बनाई है। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें कि मैंने किस तरीके से suji ki barfi बनाई है। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों और फैमिली के साथ शेयर करें। चैनल पर पहली बार आएँ तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए देख लेते हैं हमने इसको कैसे बनाया है। तो सबसे पहले हमने ली है एक स्टील की थाली और उसको हम ग्रीस कर देंगे देसी घी के साथ में। अगर आप डालडा घी में बनाना चाहें तो उसमें भी बना सकते हैं। मैंने देसी घी का यूज़ करा है और देखें अच्छे से मैंने इसको ग्रीस कर दिया है। इसके ऊपर हम डाल देंगे ग्रेटेड नारियल और थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे जिसमें है पिस्ता और बादाम। और इस थाली को हम रख देंगे एक साइड। अब हम बनाएंगे हलवे की तैयारी करेंगे, जिसमें मैंने ली है दो कप सूजी, बारीक वाली सूजी लेंगे और जितनी सूजी ली है उतनी ही हम चीनी लेंगे, यानी दो कप सूजी तो दो कप मैंने चीनी ली है, आप अपने टेस्ट के मुताबिक ले सकते हैं। आधा कप लिया है देसी घी, अगर आप देसी घी में नहीं बनाना चाहें तो डालडा घी में भी बना सकते हैं। एक हैवी बॉटम हमने कढ़ाई ली है और उसके अंदर डाल देंगे देसी घी। गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो रखेंगे। और ये देखें हमने इसमें घी डाल दिया है कढ़ाई के अंदर, थोड़ा गर्म भी हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे सूजी और सूजी डालकर लो फ्लेम पर हम लगातार चम्मच चलाते हुए इसको भून लेंगे। चम्मच आप लगातार चलाते रहें, नहीं तो हमारी सूजी नीचे लग जाएगी और उसका कलर ख़राब हो जाएगा। देखिए बस इसी तरीके से घी के अंदर हम सूजी को भूनते रहेंगे लो फ्लेम पर। और देखें सूजी का कलर बिल्कुल चेंज नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो suji ki barfi बनती है वो थोड़ी वाइट ही बनती है। तो बस लगातार चम्मच चलाते हुए हम सूजी को भून रहे हैं। और ये देख रहे हैं आप सूजी का दाना भी देखें कितना अलग हो चुका है। इसी बीच हम तैयारी करेंगे चाशनी बनाने की। मैंने ली है चीनी और एक पैन में इसको डाल दिया है। दो कप चीनी ली है तो आधा कप हमने इसमें पानी डाल दिया है, क्योंकि हम ज़्यादा पतली चाशनी नहीं बनाएंगे। और दूसरे गैस पर हम इसको रख देंगे और देखें चम्मच चलाते रहेंगे ताकि हमारी जो चीनी है वो मेल्ट हो जाए। देखिए चीनी मेल्ट हो चुकी है। अब हम इसमें एक चम्मच देसी घी डाल देंगे।
और ये देखें हम चाशनी बना लेंगे। चाशनी हमको सिर्फ थोड़ी गाढ़ी बनानी है, एक तार या दो तार की चाशनी हम बिल्कुल नहीं बनाएंगे क्योंकि हम बना रहे हैं सॉफ्ट बर्फ़ी, तो हमको तार बिल्कुल नहीं बनाना है। देखिए अब हम इसमें डाल देंगे ग्रेटेड नारियल और डाल देंगे कटे हुए बादाम और पिस्ते, हरी इलायची का पाउडर भी डाल देंगे, मिला देंगे इसको। और मीडियम टू लो फ्लेम पर हम इसको लगातार चम्मच चलाते हुए पका रहे हैं। और ये देखें बस इसी तरीके से हमको चाहिए थी चाशनी, थोड़ी चिपचिपी होनी चाहिए, गाढ़ी हम बिल्कुल नहीं रखेंगे। ये तैयार है, इसको हम रख देंगे एक साइड। और अब हम आते हैं अपनी सूजी की तरफ। ये देखें हम इधर भी अपनी सूजी को भून रहे हैं। बस इसी तरीके से हम सूजी को भून लेंगे। देखें कलर बिल्कुल हमने चेंज नहीं करा है, बस हल्का सा लाइट गोल्डन कलर हुआ है। अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने चाशनी बनाकर रखी थी, मिला देंगे। और अब लगातार चम्मच चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर हम इसको पका लेंगे, तब तक कि गाढ़ा नहीं हो जाए इतना हम इसको पका लेंगे। चम्मच आप लगातार चलाते रहें। ये देखें थोड़ी थोड़ी गाढ़ी होने लगी है। और ये देखें कितना गाढ़ा हमारा ये हलवा बन रहा है। बस इसी तरीके से हमको चाहिए था, बस थोड़ा और गाढ़ा करेंगे। इसने पैन भी छोड़ दिया है। बस इसी तरीके से हमको चाहिए था। अगर आप हलवा खाना चाहें तो उसको उसी तरीके से रख सकते हैं, अगर बर्फ़ी जमाना चाहें तो आप इसको इस तरीके से बर्फ़ी जमा सकते हैं। हमने इसको डाल दिया है एक प्लेट के अंदर जो हमने ग्रीस करके रखी थी। इस तरीके से हम इसको थोड़ा टैप कर देंगे ताकि जो हमारा हलवा है वो चारों तरफ फैल जाए। अब हम इसके ऊपर डाल देंगे कटे हुए बादाम और पिस्ते और लगा देंगे चांदी का वर्क ताकि जो हमारी बर्फ़ी बने वो बहुत ही खूबसूरत लगे। ये ऑप्शनल है, आप लगाना चाहें तो लगाएं, नहीं तो आप चांदी का वर्क को स्किप भी कर सकते हैं। ये देखिए मैंने चांदी का वर्क लगा दिया है और इसको रख देंगे दो से तीन घंटे के लिए ठंडा होने के लिए। फिर आपको बताते हैं कि ठंडा होने के बाद में हम इसमें कट लगाएंगे। अगर आपको जल्दी है तो आप इसको फ्रीज़ में भी रख सकते हैं। मैं इसको किचन के काउंटर पर ही छोड़ दूँगी ठंडा होने के लिए। और ये देखें दो से तीन घंटे बाद ये अच्छे से सेट हो चुकी है। अब हम इसमें लगा लेंगे कट। हम इसकी बर्फ़ी काटेंगे तो इस तरीके से मैं इसके कट लगा लूँगी।
आप अगर चौकोर शेप में काटना चाहें तो चौकोर आप बर्फ़ी कर सकते हैं। मैं इसको करूँगी डायमंड शेप में। बस इसी तरीके से दूसरी साइड से भी हम कट लगा लेंगे। तो देखें कितनी जल्दी हमने बर्फ़ी बना ली है और बनी है बिल्कुल सॉफ्ट, हमने हार्ड बिल्कुल नहीं बनाया है। इसको बड़ी आसानी के साथ आप बना सकते हैं, बहुत इजी तरीके से हमने इसको बनाया है। बस ये देखें हमने इस तरीके से बर्फ़ी के पीस कर लिए हैं। अब हम इसको निकाल लेंगे एक प्लेट के अंदर। तो लीजिए बन के तैयार है, बहुत ही मुलायम सॉफ्ट सॉफ्ट हमारी suji ki barfi बनी है। तो ये शब बारात पर इस तरीके से आप बनाएं, बहुत ही Tasty, बहुत ही लाजवाब हमारी बर्फ़ी बन के तैयार हुई है। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों और फैमिली के साथ शेयर करें। चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हमारी वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।